नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष कुमार सिन्हा आप सबका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Stock Learning. दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि अभी कुछ दिनों से मार्केट भी कंफ्यूज्ड है। मार्केट कभी 200 पॉइंट ऊपर जाता है, कभी 400 पॉइंट नीचे जाता है, कभी 50 पॉइंट नीचे जाता है, कभी 50 पॉइंट ऊपर जाता है। सेंसेक्स की मैं बात कर रहा हूँ। तो इस कंडीशन में काफ़ी लोग जो हैं वो कंफ्यूज्ड हैं कि पता नहीं मार्केट नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा, अभी क्या होगा, कौन सा शेयर खरीदें, कौन सा शेयर नहीं खरीदें। तो आज इसी के ऊपर मैं बात करने आया हूँ और मैं अपना, मेरा जो व्यू है वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ कि इसमें आम तौर पे हमें क्या ध्यान देना चाहिए। और अगर आपको मेरी बात सही लगे तो आप जो है इसके ऊपर सोच सकते हैं कि आपका क्या अप्रोच होना चाहिए। तो जस्ट मैं, मेरी जो समझ है, जितनी मेरी जानकारी है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो जब भी कोई Pandemic आता है तो मार्केट में हलचल तो होता ही है। और अभी कोरोना की हम बात करें तो देखिए आमतौर पर क्या है कि कोरोना में कहीं-कहीं पे जो है वो पार्शियल लॉकडाउन लग रहा है और लोग सोच रहे हैं कि पता नहीं फिर से कोई कल कारखाना, फैक्ट्री वगैरह सब बंद हो जाएगा, ऑफिसेज बंद हो जाएंगे, क्या होगा, तो इसका मेरे पोर्टफोलियो पे क्या इम्पैक्ट होगा। तो देखिए आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखें कोरोना में। होता क्या है कि सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कि जो IT industries है, IT industries में किसी तरह का ज़्यादा रिस्क नहीं होता है, क्योंकि अगर लॉकडाउन भी लग जाता है तो IT industries में वर्क फ्रॉम होम स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि इसके लिए सिर्फ आपको एक कंप्यूटर चाहिए होता है और एक आपके पास अगर इंटरनेट कनेक्शन है तो आप घर से भी जो है वो काम कर सकते हैं, वर्क फ्रॉम होम हो सकता है और आपके जो भी क्लाइंट्स हैं, कस्टमर्स हैं, उनको आप सर्विस दे सकते हैं। तो और इसमें होता क्या है कि IT industries का जो डेली का जो कॉस्ट है वो भी कम होता है, कॉस्ट कटिंग काफ़ी होता है, क्योंकि एम्प्लॉय जब ऑफिस नहीं जाएंगे तो ऑब्वियस है कि इलेक्ट्रिसिटी वगैरह का जो बिल होता है या वहाँ पे जो ऑफिस में स्टाफ्स होते हैं, तो जो जैसे कि वहाँ पे प्यून हो गया या अगर आपके यहाँ कोई पेंट्री है तो उसका स्टाफ हो गया, चाहे कॉफ़ी वगैरह देने के लिए, तो उसका भी कॉस्ट जो है वो काफ़ी कम होता है। तो IT industries को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं होता है। उसके बाद जो फार्मास्यूटिकल्स कंपनी है, तो चाहे कुछ भी सिचुएशन हो, कोई भी Pandemic हो, तो आपको पता है कि लोग तो बीमार पड़ते हैं, उनको दवाइयों की ज़रूरत पड़ती है। तो Pharma इंडस्ट्री जो है उस पर भी कोई बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। तो आप Pharma इंडस्ट्रीज का जो भी अगर आपको अच्छा शेयर लगे तो आप उस Pharma इंडस्ट्रीज में भी आप देख सकते हैं।
और जहाँ तक FMCG की बात है तो भाई हम चाहे घर में बैठे रहें या बाहर जाएं, सबको ज़रूरत पड़ती है खाने पीने की, तो ओबियस है कि बिना खाए पिए तो आप रह नहीं सकते हैं। अगर आपको जो भी घर में डेली यूज का सामान है, जैसे अगर आपको नहाना है तो साबुन है, शैम्पू है, घर में अगर मिक्सचर है, बिस्कुट्स है, चाय है या ग्रोसरीज का आइटम है, तो FMCG कंपनीज भी जो है उसका भी काम चलता रहता है। तो जो इम्पैक्ट पड़ता है वो इम्पैक्ट पड़ता है टूर एंड ट्रेवल्स की कंपनी पे। तो भाई इस टाइम में हमें टूर एंड ट्रेवल्स के जो भी शेयर हैं, स्टॉक हैं, लिस्टेड है मार्केट में, तो अभी हमें इन शेयरों से दूर रहना चाहिए और हमें तब लेना चाहिए जब ये शेयर बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे हो। तो अभी इस सिनारियो में कोरोना Pandemic में हो तो क्या रहा है कि लोग कहीं भी बाहर जाने से घबरा रहे हैं, सारे लोग घर के अंदर ही बंद हैं। किसी को अगर कहीं बाहर जाना भी है, आउट ऑफ स्टेशन अगर जाना है, तो लोग क्या कर रहे हैं कि अपना जो बुकिंग वगैरह है वो कैंसिल करवा रहे हैं। तो उस केस में जो है वो इस इंडस्ट्रीज को जो, जो डेली का जो इनका बुकिंग होता था, होटल्स का हो गया, टूर एंड ट्रेवल्स का हो गया, तो इनके जो बुकिंग्स में कमी आई है, तो ऑब्वियस है कि इनका जो है वो प्रॉफिट में भी कमी आएगा, तो इस कारण ये शेयर भी नीचे की ओर जाते हैं। मगर जैसे ही लॉकडाउन खत्म होता है वैसे फिर लोग अपने पुराने रूटीन पे लौट आते हैं और घूमना टहलना ये लोग शुरू कर देते हैं। तो अभी आपको टूर एंड ट्रेवल्स का जो स्टॉक है वो सस्ते में मिल सकता है डिस्काउंटेड प्राइस पे, तो आप इसको देख सकते हैं। उसके बाद जो भी ट्रांसपोर्ट होते हैं, जैसे हम ट्रेन से जाते हैं या प्लेन से जाते हैं, तो इनके भी जो स्टॉक लिस्टेड होते हैं तो वो भी अभी जो है वो कम रेट पे अवेलेबल होते हैं आपको। होटल्स वगैरह की बुकिंग भी नहीं होती है क्योंकि लोग बाहर जा, जाना पसंद नहीं करते हैं, होटल में रुकना पसंद नहीं करते हैं, तो होटल्स के भी जो शेयर हैं वो भी आपको अभी डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल सकता है। उसके बाद लोग जितने भी जो भी इंटरटेनमेंट का सामान जो भी जगह हो गया, जैसे कि मान लीजिए सिनेमा हॉल वगैरह भी लोग जाना अवॉइड करते हैं। आप देख रहे हैं कि आजकल ज़्यादातर मूवी जो है वो OTT प्लेटफॉर्म पे ही रिलीज की जा रही है और लोग सिनेमा हॉल में नहीं जा रहे हैं सिनेमा देखने के लिए, तो ये स्टॉक भी जो है वो अभी आपको सस्ते में मिलेंगे, इनका प्राइस भी जो है वो अभी डाउन होता है। या अगर कहीं पे कोई इम्यूजमेंट पार्क है, जैसे वाटर पार्क है या और भी चीज़ें हैं, वहाँ भी लोग जाना भी प्रेफर नहीं करते हैं, तो कोरोना Pandemic में इनका भी जो है सो शेयर प्राइस नीचे की ओर आता है। तो अभी यहाँ पे जो है मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि कुछ जो शेयर हैं वो अभी कैसे कैसे डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे मैंने जो है वो लगभग 10 शेयर का जो है मैंने एक लिस्ट निकाला है, और भी बहुत सारे शेयर हैं कि हमें कोरोना, कोरोना Pandemic में ये देखना है कि ये शेयर पहले कितने पे ट्रेड कर रहे थे और अभी कोरोना में इनका क्या हाल हुआ है, तो क्या ये शेयर हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ये आपको डिसाइड करना है। जस्ट मैं बता रहा हूँ कि ये जो स्टॉक्स हैं ये कितने सस्ते पे अभी वैल्यूएशन पे भी ट्रेड कर रहे हैं और जैसा ही मार्केट रिकवर होगा ये बैक टू नॉर्मल होंगे, इनका जो अपना नॉर्मल प्राइस है उस पर जाएंगे। तो जैसे ही रिकवरी के टाइम में ही आपको इसके अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, ऐसा मुझे लगता है। तो देखिए सबसे पहले हम चेक करते हैं इजी ट्रिप प्लानर्स। तो इजी ट्रिप प्लानर्स करती क्या है, तो आपको पता है कि ये जो है easy trip planner make my trip के बाद इजी ट्रिप प्लानर्स काफ़ी अच्छा बुकिंग कर रही है और एयर बुकिंग तो इजी ट्रिप प्लानर का बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन अभी फिलहाल इनका जो है वो बुकिंग भी कैंसिल हुआ क्योंकि इनका मोर देन सेवेंटी परसेंट रेवेन्यू जो है वो इनका एयर बुकिंग से ही आता है। तो अभी हम देखते हैं इजी ट्रिप प्लानर का क्या चल रहा है। तो हम यहाँ पे ये देखेंगे इजी ट्रिप प्लानर का क्या अभी रेट चल रहा है। तो ये देखिए मैं अभी लाइव देख रहा हूँ तो एक सौ सतहत्तर रुपया पचासी पैसा इनका चल रहा है। तो ये हम इनका जो है सो सीएमपी चल रहा है और इनका अगर हम ये देखेंगे कि 52 वीक हाई कितना है तो 52 वीक हाई इनका है दो सौ तैंतीस रुपया पंद्रह पैसे का। तो हम यहाँ पे 52 वीक हाई लिखते हैं दो सौ तैंतीस रुपया पंद्रह पैसे का, ठीक है। और इनका जो अभी प्राइस चल रहा है वो इनका प्राइस अभी चल रहा है एक सौ सतहत्तर रुपया पचासी पैसा। तो ये हम लिख रहे हैं एक सौ सतहत्तर रुपया पचासी पैसा। तो ये हमें देखना है कि कितने वैल्यूएशन पे ये अवेलेबल है। तो इसके लिए हम यहाँ पे फार्मूला जो है वो निकालते हैं, इस फार्मूले को यूज करते हैं और फार्मूले से जो है वो हम देखेंगे कि अभी इसके अंदर हमें कितना परसेंट का गिरावट जो है वो देखने को मिल रहा है। तो अभी ये देखिए कि इसके अंदर अभी मैंने निकाला तो अभी ये तीस परसेंट के, तेईस परसेंट के डिस्काउंट पे अभी चल रहा है, twenty three point seven one and चौबीस परसेंट के डिस्काउंट पे अभी ये चल रहा है। अभी ये एक आध दिन पहले और भी नीचे था। तो अगर हम अगर इन सब शेयर में अभी कुछ दिन और रुक जाएं, चूंकि अभी आपको पता है कोरोना का केस रोज बढ़ रहा है, रोज जो है वो पंद्रह हजार से बीस हजार के बीच में रोज कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं। तो टोटल जो है वो तीन लाख साढ़े तीन लाख का रोज जो है वो केस आ रहा है अभी हमारे पास। तो अभी हो सकता है कि और नीचे डाउन हो, अगर स्थिति और ख़राब हो तो, तो हमें और अच्छा खासा डिस्काउंट पे देखने को मिल सकता है। मगर जैसे ही रिकवरी होगी ये सब शेयर जो है वो बहुत तेज़ी से ऊपर भागेंगे और अपने पुराने जो है वो रेट पे आएंगे। तो ये सब शेयर पे ध्यान जो है सो अपना दीजिए, नज़र बना करके रखिए। दूसरा हमने बात किया अभी पीवीआर का, तो आपको पता है कि अभी लोग जो है वो पिक्चर वगैरह जाने से जो है सो डरते हैं। ये देखिए एक पंद्रह सौ बावन रुपया है इसका, तो मैं इसका सीएमपी लिखता हूँ पंद्रह सौ बावन रुपया, सॉरी इसका फिफ्टी टू वीक हाई है और ये अभी ट्रेड कर रहा है एक ग्यारह सौ पैंतालीस रुपया सत्तर पैसा पे। तो ये इसका हम देखते हैं ग्यारह सौ पैंतालीस रुपया सत्तर पैसा पे ये कर रहा हूँ। और इसका अगर मैं निकालूं तो आप ये देखिए कि ये अभी अट्ठाईस परसेंट जो है ये नीचे गिर चुका है पीवीआर का शेयर, क्योंकि लोग पिक्चर जाना जो है अभी लोगों ने बंद कर दिया है सिनेमा हॉल में जाना। तो जैसे ही जो है वो थोड़ा नॉर्मल होगा सिचुएशन तो लोग धीरे धीरे जाने लगेंगे और पीवीआर जो है, पिछले बार भी यही हुआ था, पीवीआर नीचे आया था और उसके बाद फिर जो है सो वापस से ये जो आप देख रहे हैं हाई इसने बनाया था। अब उसी तरीके से एक और सिनेप्लेक्स है जिसको हम लोग आइनॉक्स के नाम से जानते हैं। तो आइनॉक्स का भी मैं देख रहा हूँ, मैं सारा रेट जो है वो प्राइस जो है वो लाइव निकाल रहा हूँ। तो आइनोनेक्स अभी दो सौ सत्तर रुपया पैंतालीस पैसे पे ट्रेड कर रहा है, इसका फिफ्टी टू भी खाई देखिए तीन सौ अट्ठावन रुपया पचपन पैसा है। तो ये मैंने लगाया तीन सौ अंठावन रुपया पचपन पैसा और इसका सीएमपी जो है वो चल रहा है दो सौ सत्तर रुपया पैंतालीस पैसा। तो ये हमने लिखा दो सौ सत्तर रुपया पैंतालीस पैसा। तो अब देखते हैं कि ये हमें कितने के डिस्काउंट पे मिल रहा है। तो ये देखिए, ये हमें, ये भी हमें चौबीस परसेंट के डिस्काउंट पे अभी मिल रहा है, यानी कि अपने हाई पोजीशन, हाई प्राइस से ये अभी नीचे इतना आ चुका है, चौबीस परसेंट नीचे आ चुका है। आपको पता है कि आईआरसीटीसी, आईआरसीटीसी जब ट्रेन वगैरह बंद हो जाने के कारण आईआरसीटीसी का भी जो है वो पिछले बार भी रेट काफ़ी नीचे गया था। तो अभी आप देखें तो आईआरसीटीसी ने भी जो हाई बनाया था दो हज़ार बहत्तर का बनाया था। तो ये मैं लिखता हूँ दो हज़ार बहत्तर रुपया पंचानवे पैसा इसका जो है सो फिफ्टी टू भी खाई है। और अभी देखूँ तो सत्रह सौ बारह रुपये पे हमें अवेलेबल है, यानी सत्रह सौ बारह रुपया बीस पैसा पे ये अभी अवेलेबल है। तो अभी हम देखें इस पे हमें कितना परसेंट का भी डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। तो अभी ये भी जो है सो सत्रह परसेंट डाउन है ये जो शेयर है। उसके बाद हम जुबिलेंट फूड वर्क देखते हैं। आपको पता है लोग खाना पीना वगैरह खाने के लिए भी बाहर नहीं निकलते हैं, लोग घर में का ही खाना पसंद करते हैं, क्योंकि पता नहीं हमें खाने में जो है सो वो क्या किसी तरह का इन्फेक्शन हो जाए, क्या हो जाए, तो लोग उससे भी जो है सो अभी परहेज कर रहे हैं। तो ये देखिए बत्तीस सौ पंद्रह रुपये का इसका बना हुआ था फिफ्टी टू वीक हाई। तो ये मैं लिखता हूँ बत्तीस सौ पंद्रह रुपया। और इसका अगर मैं देखूँ अभी कितना पे चल रहा है, तो अभी ये चल रहा है अट्ठाईस सौ चौवालीस रुपया पैंसठ पैसा पे। तो इसको मैं करता हूँ अट्ठाईस सौ चौवालीस रुपया पैंसठ पैसा पे। तो अब देखते हैं, ये देखिए आप, ये जो है ग्यारह परसेंट, साढ़े ग्यारह परसेंट डाउन ये भी चल रहा है। अब हम बात करें बर्गर किंग की। बर्गर किंग भी आपको पता है लोग पिज्जा बर्गर काफ़ी खाते हैं, मगर अभी जो है अवॉइड कर रहे हैं लोग। तो बर्गर किंग किंग की बात करूं तो एक सौ तीस रुपया साठ पैसा पे चल रहा है और इसका हाई था दो सौ उन्नीस रुपया पंद्रह पैसा। तो इसका हम हाई लगाते हैं दो सौ उन्नीस रुपया पंद्रह पैसा और ये चल रहा है बर्गर किंग आपको एक सौ तीस रुपया साठ पैसा। तो ये हम करते हैं एक सौ तीस रुपया साठ पैसा। तो जब ये करते हैं तो ये देखिए ये चालीस परसेंट का जो है मतलब ये डिस्काउंट पे है, तो अच्छा खासा डिस्काउंट पे ये मिल रहा है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि भैया आप ले लीजिए, मैं जस्ट दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको कि कोरोना Pandemic में कैसे कैसे जो स्टॉक्स हैं जो आपको सस्ते वैल्यूएशन पे मिल सकते हैं, जिसको कि अगर आप खरीदेंगे तो जैसे ही सिचुएशन नॉर्मल होगा ये वापस ऊपर की ओर भागेगा और इसमें हंड्रेड परसेंट जो है वो पॉसिबिलिटी है इसके अंदर कि आपको जो है ये फ़ायदा देगा। अब आगे हम बात करते हैं लेमन ट्री होटल के बारे में। तो लेमन ट्री होटल को मैं देखता हूँ कि क्या इसका हाई था और अभी इसकी क्या स्थिति है। तो लेमन ट्री होटल को देखें तो ये ट्रेड कर रहा है बत्तीस रुपये पे और इसका फिफ्टी टू वीक हाई था उनचास रुपया पैंतालीस पैसा। तो इसका फिफ्टी टू वीक हाई उनचास रुपया पैंतालीस पैसा और ये जो है इसका, ये बत्तीस रुपया पाँच पैसा है इसका। तो इसको अगर हम देखेंगे तो देखिए पैंतीस परसेंट के डिस्काउंट पे ये भी चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा ये भी जो है सो डिस्काउंटेड है। अब हम बात करते हैं रेल टेल का। रेल टेल भी काफ़ी डाउन हुआ है अभी, आपको पता है रेल टेल भी बहुत अच्छी कंपनी है। ये देखिए ये एक सौ तेईस रुपया बीस पैसा और ये एक सौ नवासी रुपया पैंतालीस पैसा तक गया था। तो इसको देखते हैं हम कि कितना जो है वो डिस्काउंट पे है ये पैंतालीस पैसा और ये जा रहा है एक सौ तेईस रुपया समथिंग जा रहा है वन ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी टू। तो इसको हम देखते हैं वन ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी, तो इसमें आपको इसमें भी लगभग 35 परसेंट का जो है वो सीधा सीधी तो तीस पैंतीस परसेंट कम नहीं होता है ऊपर से नीचे करेक्ट होना। तो ये सारे जो शेयर्स हैं वो काफ़ी करेक्ट हो चुके हैं। इंडियन होटल्स का अगर हम देखें तो इंडियन होटल्स जो है, ये देखिए इंडियन होटल्स जो है ये एक सौ चार रुपये पर ट्रेड कर रहा है और इसका हाई था एक सौ उनचालीस रुपया। तो इसको भी हम देखें कि कितना करेक्शन हुआ है इसका, एक सौ उनचालीस रुपया और ये एक सौ चार रुपया। तो इसका कितना, इसका भी पच्चीस परसेंट हो चुका है। और आईआरसीटीसी की बात करें, आईआरसीटीसी में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन होता है, ये तुरंत नीचे आता है तुरंत ऊपर भागता है। और ये आपको पता है कि आईआरसीटीसी का अपना मोनोपोली है। ये देखिए इसका हाई है दो, ये बीस सौ बहत्तर रुपया। तो इसका जो है हाई दो हजार बहत्तर रुपया और अभी ये चल रहा है शेयर जो है वो सत्रह सौ बारह रुपया बीस पैसा। तो इसको हम करें सत्रह सौ बारह रुपया भी अगर करते हैं तो आप देखिए इसके अंदर भी सत्रह परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिल रही है। तो ये जो शेयर है मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ आपको, जस्ट मैं बता रहा हूँ कि कोरोना में अगर आपको ये देखना हो कि हमें किस तरह का शेयर में जो है सो इन्वेस्ट करना चाहिए, तो जो IT के शेयर हैं वो शेयर आपको नुकसान नहीं देंगे, क्योंकि वो IT industries को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, Pharma को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, FMCG को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, उन सब का जो है सो सेल, बल्कि लोग तो और ज़्यादा स्टोर करते हैं, एक साथ ज़्यादा सामान लेते हैं, तो FMCG का तो जो है स्टॉक वो बहुत ही अच्छा होता है Pandemic में। लेकिन बाकी ये जो सारे स्टॉक्स हैं जिस, जिन पे की इम्पैक्ट पड़ता है Pandemic का, चाहे टूर एंड ट्रेवल्स हो या इंटरटेनमेंट सिनेमा हॉल हो या ट्रांसपोर्ट हो या होटल्स हो, तो ये, ये सारे जो शेयर हैं ये आपको इस सिचुएशन में काफ़ी सस्ते जो है वो दाम पे अवेलेबल होते हैं, काफ़ी सस्ते रेट पे और काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल होते हैं। तो आप इन पे अपने नज़र बनाए रखें, आपको जो अच्छा लगता है आप इसमें अपने किसी फंड मैनेजर या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से एडवाइस लेकर के आप इनमें अपनी होल्डिंग बना सकते हैं। मैंने जस्ट आपके साथ जानकारी आप शेयर किया, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जो भी मैंने दिया है रेफरेंस के लिए आपको ये स्टॉक्स मैंने दिया है। और मेरा ईमेल आईडी है S T K dot learning at Gmail dot com. इस ईमेल आईडी पे आप मुझे कम्युनिकेट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके सवालों का जवाब दूं। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।